हेलो एवरीवन, मैं हूँ CMA S.S. Pani। आज हम डिस्कस करेंगे Income From House Property कैसे कैलकुलेट करना है, वो let out property हो या सेल्फ ऑक्यूपाइड हो, वो बारे में आज डिस्कस करेंगे। और पहला, पहला जो let out property के लिए हम डिस्कस करेंगे कैसे Income From House Property calculate करना है। पहले हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा gross annual value. Gross annual value कैसे कैलकुलेशन करना है उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाया हूँ जिसका मैं लिंक इसमें दे दूंगा। तो ग्रॉस एनुअल वैल्यू से म्युनिसिपल टैक्सेस माइनस करना है। जो ओनर, जो म्युनिसिपैलिटी को जो टैक्सेस देता है, प्रॉपर्टी टैक्स जो देता है, उसको माइनस करना पड़ेगा ग्रॉस एनुअल वैल्यू से। ग्रॉस एनुअल वैल्यू से municipal taxes, municipality taxes reduce करने का बाद नेट एनुअल वैल्यू आएगा। तो नेट एनुअल वैल्यू जो होगा उसमें से आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलता है। रिपेयर मेंटेनेंस, वो जो अपकीपिंग, अपकीप के लिए जो प्रॉपर्टी का 30% मिलेगा स्टैंडर्ड डिडक्शन, और उसका बाद वो डिडक्शन मिलेगा इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल। अगर हम कोई लोन लेके वो प्रॉपर्टी हम लिए हैं तो या कंस्ट्रक्ट किए हैं, वो केस में इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल भी डिडक्शन मिलेगा। तो एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं। सपोज हमारा जो प्रॉपर्टी का है 3,50,000 से एनुअल वैल्यू है, ग्रॉस एनुअल वैल्यू प्रॉपर्टी का 3,50,000। जो एम, जो ओनर है, जो म्युनिसिपल टैक्सेस से 50,000 दे रहा है, म्युनिसिपल टैक्सेस पेमेंट किया 50,000, तो 3,50,000 माइनस 50,000 रुपीज़ 3 लाख हो जाएगा net annual value. Gross annual value से म्युनिसिपल टैक्सेस माइनस करने से नेट एनुअल वैल्यू हो जाता है। ये जो म्युनिसिपल टैक्सेस, इसमें एक कंडीशन है, ये ओनर पेमेंट करना चाहिए। अगर सपोज वो टेनेंट पेमेंट कर रहा है तो ये बेनिफिट नहीं मिलेगा, ये डिडक्शन नहीं मिलेगा। तो ओनर ये म्युनिसिपल टैक्स पेमेंट करना चाहिए, पेमेंट अगर करता है तब जाके ये डिडक्शन मिलेगा। तो नेट एनुअल वैल्यू हो गया 3 लाख। अगर ये जो उसका बाद ये जो नेट एनुअल वैल्यू से 30% स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगा जो अपकीपिंग के लिए, अपकीप के लिए प्रॉपर्टी का, तो उसके लिए 30% एनुअल वैल्यू का net, sorry net annual value का मिलेगा। और ये इससे कंडीशन नहीं है वो खर्चा किया है नहीं किया है, वो कंडीशन नहीं है। ये 3 लाख का 30% डायरेक्ट मिल जाएगा एज ए स्टैंडर्ड डिडक्शन। तो 3 लाख का 30% कितना हुआ, 90,000 हुआ। तो स्टैंडर्ड डिडक्शन 30% मिल गया 3 लाख का 90,000। Interest on borrowed capital, interest on borrowed capital 30,000 या 2 लाख, जो डिफरेंट कंडीशन में डिफरेंट लिमिट है। जो इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल होगा, जो अगर कोई लोन लेके प्रॉपर्टी परचेज किया गया या कंस्ट्रक्ट किया गया, उसका इधर इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल का डिडक्शन मिलेगा।
ये जो construction prior period of construction, जब कंस्ट्रक्शन ये पीरियड का पहले का भी मिलेगा, कंस्ट्रक्शन पोस्ट कंस्ट्रक्शन भी जो इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल उसका भी इंटरेस्ट का डिडक्शन मिलेगा। लेकिन इंटरेस्ट ऑन ये बोरोड कैपिटल का कैसा कैलकुलेशन करना है उसके लिए भी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाया हूँ, उसका भी मैं लिंक दे दूंगा। सपोज ये इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल इसमें से thirty thousand rupees interest on borrowed capital है तो उसका भी डिडक्शन मिलेगा। तो ये केस में तो, तो अभी हमारा Income From House Property कितना होगा, net annual value minus ninety thousand minus thirty ninety thousand, वो स्टैंडर्ड डिडक्शन है thirty percent net annual value का है, थर्टी थाउजेंड जो बोरोड कैपिटल है। तो अभी one lakh twenty thousand, three lakh से one lakh twenty thousand minus करने से तो Income From House Property हुआ हमारा वन लाख एटी थाउजेंड। तो नॉर्मली जब कोई let out property है तो ऐसा कैलकुलेशन करना पड़ेगा उसका Income From House Property निकालने के लिए। सपोज ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है, ओनर वो प्रॉपर्टी में रहता है और ये जो प्रॉपर्टी में ओनर रह रहा है उसको पूरा जो पीरियड पूरा साल में कभी भी रेंट पे नहीं दिया गया है। अगर एक महीने के लिए भी रेंट देने से फिर ये प्रोविज़न ये जो सेल्फ occupied property में वो नहीं आएगा। तो पूरा साल के लिए कोई भी बेनिफिट वो प्रॉपर्टी से नहीं मिल रहा है और एम्प्लॉयर, सॉरी एम्प्लॉयर ओनर वो प्रॉपर्टी में रह रहा है, वो केस में ये सेल्फ occupied property वो उसको ट्रीट किया जाएगा। ये कंडीशन फुलफिल होना चाहिए। वो कंडीशन में कैलकुलेशन कैसा करना है Income From House Property। अगर कोई प्रॉपर्टी सेल्फ occupied हो गया तो सेल्फ occupied हो जाने से तो ये टाइम में ग्रॉस एनुअल वैल्यू हो जाएगा नील, ग्रॉस एनुअल वैल्यू वो प्रॉपर्टी का हो जाएगा नील। तो उसका बाद म्यूनसिपल टैक्सेस का भी कुछ नहीं मिलेगा, स्टैंडर्ड डिडक्शन भी कुछ नहीं मिलेगा, तो ये सब हो जाएगा नील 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 नील, सब नील हो जाएगा। तो जब सेल्फ occupied property हो जाएगा सब हो जाएगा नील, लेकिन एक डिडक्शन मिलेगा क्या, इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल। अगर हम सेम अगर हम एग्जांपल लेते हैं interest on borrowed capital thirty thousand owner payment किया है तो ये केस में इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल का डिडक्शन मिलेगा थर्टी थाउजेंड और ये केस में ये जो पॉजिटिव नहीं आएगा, सेल्फ occupied property में पॉजिटिव नहीं आएगा। अगर इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल है तो वो केस में सेल्फ occupied property में Income From House Property positive नहीं आएगा, नेगेटिव आएगा, minus thirty thousand. Self occupied property में माइनस थर्टी थाउजेंड जो ये नेगेटिव आ रहा है, ये जो ये इसको अदर हेड ऑफ इनकम जो, जो असेसी का जो ओनर का अदर हेड ऑफ इनकम में उसको एडजस्ट करके इनकम टैक्स देना पड़ेगा। तो कितना प्रॉपर्टी मैक्सिमम सेल्फ occupied कोई ये ओनर क्लेम कर सकता है? पहले ये वन था, अभी आज ऑन डेट ये two property, maximum two property self occupied property वो क्लेम कर सकता है। वो अगर मोर देन टू में रहता है अगर कोई employer more sorry employer sorry कोई ओनर मोर देन टू अपने लिए यूज कर रहा है, self occupied है, वो केस में मैक्सिमम टू, मैक्सिमम टू तक माना जाएगा ये self occupied. अगर टू से दो से अगर ज़्यादा है, अगर पांच property है, दो तक माना जाएगा वो self occupied, बैलेंस वो ट्रीट किया जाएगा as if deemed let out, जैसे कि उसको किराए में दिया गया है। अगर किराए में दिया गया है ट्रीट किया जाएगा तो कैलकुलेशन आ जाएगा let out property के लिए। तो ये जो, ये जो ओनर को ये एक ऑप्शन दिया गया है, अगर वो से more than two, more than two property use कर रहा है self occupied के लिए, उसको ये एक प्रोविज़न दिया गया है, अपना मर्जी से ये कोई भी दो property वो ये क्लेम कर सकता है self occupied. सो दो तक, टू property तक self occupied क्लेम कर सकता है, दो से बाकी जो रहेगा उसको ट्रीट किया जाएगा let out, deemed let out, और जैसे ये let out property का जो कैलकुलेशन है उसका हिसाब से कैलकुलेशन करना पड़ेगा। अगर कोई self occupied property का वो पार्टली self occupied है, पार्टली let out है, property है, 50% ओनर रहता है, 50% में let out ये उसको किराए में दिया गया, वो केस में 50% self occupied का कैलकुलेशन होगा और 50% let out property का कैलकुलेशन होगा। अगर वो property, जो property में ओनर रहता है, अगर साल में कोई भी एक कुछ भी पीरियड के लिए अगर वो let out दिया गया है, कभी उसको रेंट में दिया गया है, वो साल में पूरा साल में कभी भी दिया गया है, तो उसको फिर let out property जैसा उसका कैलकुलेशन होगा। अगर ये Income from House Property में और कोई डाउट है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.